सब्सक्राइब कीजिये beer crafting channel को बेल ऑकन को क्लिक करें और देखें fashion and homemaking video सबसे पहले hello friends welcome back to my channel beer crafting तो आज की इस वीडियो में हम cape slip बनाना सीखेंगे जू कि बहुत ही easy और stylish है तो चलिए देखते हैं तो देखिए जैसे कि यह मेरे पास कूर्टी है और यह कूर्टी का आर्मोल है और इसमें हमें केप स्लिप बनाना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि अपने फैब्रिक को लेंगे ऐसे और यह जो आर्मॉल है इसको इसके उपर ऐसे रख देंगे यह आर्मॉल को यहाँ पर रखने के बाद ऐसे बराबर से यह उपर की तरफ हमारा थोड़ा सिलाई में जाएगा यह कूर्थी का यह हिसा तो ऐसे रखें और यह बराबर रखने के बाद यह जो आर्मॉल का जो है यह शेप इस पर निशान लगा लेंगे ऐसे बराबर में बिल्कुल आप निशान लगाएं और फिर यह किनारा है आर्मों का वहां पर ऐसे बराबर में निशान लगा लेंगे लिखे ऐसे निशान लगाने के बाद अपने यह कूर्ति को यहसे हटा लेंगे और फिर इदर सिलाई के लिए हम एक्स्ट्र निशान लगा लेंगे और इधर किनारे से फोल्ड करने के लिए भी हम एक इंच का एक्ष्ट्रा निशान लगा लेंगे तो हमने मार्किंग कर ली है केप स्लीब की अब हम इसको काट लेंगे तो पहले यहाँ पर बीचो बीच एक ऐसे नौच लगा ले उसके बाद इस वाली मार्किंग पर कर लेंगे तो यह केप स्लीब की कटिंग हो गई अब मैं आपको इस टीच करके दिखाऊंगी कि यह से कैसे कूर्ती से अटेच करना है तो देखें हम अपने कूर्ती में केप स्लीब लगा रहे हैं तो यहां आर्मों से स्लीब को अटेच कर लिया हमने अब यह जो बाहर वाला जो यह इस्सा एक्स्ट्रा स्लीब का इसको प अब दूसरा स्लीप बीए हम ऐसे ही सिल लेंगे किनारे में तो देखिए नहारे-मम्ने ऐसे सिलाई लगा ली और अब यह कुर्थि के बराबर में आ जाएगा यह इसलीप अब आपको जैसे फिटिंग लगानी हो अपनी उसी किरूइप से इसकी सीलाई कर लें सिछा से लिकिए पूरे नीचे तक यहां ट्रेंगल शेप हमने दिया था तक पूरी में लगा लेंगे अगор हुआ ट्डि तो देखे पूरी कूरती में सीलाई लगाने के बाद केप स्लीब ऐसे दिखेंगा किक न चलूक आरहा इसका तो आपने देखा केब स्लिव की मार्किंग कटिंग और कितना इजी है तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद है होगा वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद